सच्चाई और अच्छाई जी हां बिल्कुल सभी सुना आपने सच्चाई और अच्छाई कहीं भी डूड़ लीचिये अगर आप में नहीं तो कहीं नहीं हलो साथियों मैं राज कुमार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PBR स्टेडी में उमीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रहे अच्छी वाली आज की क्लास बहुत अलग होने वाली स्प बहुत कुछ सीख जाएंगे लेकिन मुझे पता आप नहीं लगाएंगे क्योंकि आधा गंटा मैत पढ़ना बहुत बुरी बात है ना अभी रील देखना हो साथ वीडियो देखना हो अच्छे अच्छे वीडियो देखना डांस वाले और यह मतलत समझ रहे हो यह थोड़ समझा आएगा इसमें फिल हाल उमीद करेंगी कि आप देखेंगे कम से कम आधे गंटे आज हम इस क्लास में घातांक के जो नियम है उनको बिल्कुल स्टार्टिंग से और एकदम पूरा कंपलीट कराएंगे समझ रहो एकदम स्टार्टिंग से मैंने बहुत सारी स्लाइड भी बना रखा है तो सेशन को पूरा इंड तक देखना बीच में छोड़के नहीं जाना है ठीक है पक्का देखोगे ना चलो कि आतांका नियम पूरे एक क्लास में खतम हो जाएगा दूबारा आपको कहीं पढ़ने की जिरूरत नहीं पड़ेगी जिन्दगी में अगर हमें टेलीग्राम पर जॉइन नहीं की हैं तो कर लीजिए जिससे कि आपको डेली फ्री कलास मिल पाए और आप घर बैठे प्यार से बढ़ पाओ चलो कि यह सबसे पहले बात करते हैं यह संपूर्ड बैच चल रहा है बाबू संपूर्ड बैच में आपका यह वीडियो नंबर या क्लाफ नंबर 29 है यह बात आपके दिमाग जहन में रहनी चाहिए अच्छे से ठीक है आज पढ़ेंगे घातांग का नियम जिसे इंग्लिस में रूल आफ इंडिसे कहा जाता है या इंडेक्स भी बोलते हैं इसको इसमें दो नियम मैंने पिछली क्लास में बता दिया है इस कलास के last में वो दोनों नियम में फिर से repeat कर दूँगा लेकिन पहले तीन नंबर नियम से देख लिजिए ठीक है घातांग का तीफरा नियम क्या कहता है साथी मेरे घातांग का तूढ़ कोई भी धेर सारी संख्याएं हैं जिनको आपस में मल्टीपल किया जा रहा है जै समझ रहे हो जैसे क्लास में सभी बच्चे पढ़ते हैं तस बच्चे मालों पढ़ रहे हैं किसी क्लास में तो टीचर तो सब कर रहा था गल वगल से वह यहां पर जैसा करेगा वाइसा लेकर जाएक जाएक आई ऐसका मतलब समझेगा एक्जामपल देखिए आज जैसे माल लिए कोई भी मैंने तो आप लोगों को देने के लिए यहां पर इकठा कर रखे हैं कुछ कर नियम के अनुसार तीसरे के यह जब कोष्ठा खुलेगा इनकी सारी घाते अलग-अलग हो जाएंगे कर निया तीन का घात भी दो और फिर चार का गात भी दो ठीक है, बात पक्की, कोई दिक्कत नहीं चलो, ये दो दुना कितना हो जाएगा चार और ये आपका तेनतरी करनो और ये चार्चोग 16 हल कर लोगे न, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी कोई परिषानी नहीं इनको गुड़ा कर लीजिए 16 नमीмов कितना होता जानते हो ये 16 दाम में 160 होता है 160 से 16 कम कर दीगए 160 से 20 कम कर देंगे 140 आएगा लेकिन हमें विज थोड़ी कम करना था 12 कम करना था तो हमने 4 जादा कम कर दिया 4 जोड़ 24 हो जाएगे यानी 144 हम कह सकते हैं 4 गुड़े 144 इनका गुड़ा कर लिजिए भाया तो चार चोग सोलाग छाहासी लेक चार चोग सोलाग सातरा हासी लेक चारेकम चारेक पांच यानि पांसो चीहतर किसी को कोई डाउट तकलीफ तो बता देना नहीं ना इसमें और भी बहुत सारे एक्जामपल्स हैं मैंने आप लोगों के लिए बहुत ही सटीक सटीक एक्जामपल बटोर बटोर के रखे हैं चलो आगे बढ़े क्यों भाई कोई दिक्कत तकलीफ परिशानी नहीं न और भी एक्जामपल्स ले लो आप कोई दिक्कत नहीं है चलो वण मोर यक्स वाई जैड ऐसे हैं और इसकी घात क्या है पी इस नियम के अनुसार क्या होगा कोष्टा खुलेगा तो यह सारी घातें अपनी अपनी इतके उपर अलग अलग सवार हो जाएंगी यक्स घात पी वाई घात पी और यह जड का घात पी तभी को बात असपस्ट में किलियर हो रही ना कमेंट के चकर में ना पढ़ना एक बार मैं फिर बता दे रहा हूं अगर अपनी जिंदगी बरबाद नहीं करना चाहते हैं और इससे ब्लेट तो कम से कम इस तरह के जो कांटेंट टीचर लोग आपको दे रहें पढ़ा रहें उसको देखिए जिससे उन्हें थोड़ा मोटीबेसन मिले और आपको बहतरीन तरीके से सिखा पाएं आपकी जिन्दगी में आप कुछ कर पाओ वरना कुछ होने वाला नहीं है हमारा खुद एक गंटे टाइम लगभग रोजबेस्ट हो जाता है मुबाइल के चक्कर में समझ रहे हो मतलब एक गंटे टाइम बहुत बड़ी बात होती है और आप दिल में सोचिये का कितने घंटे बेस्ट होता है चलिए आगे बढ़ें नेक्स्ट इसे बहुत सारे जैंप अपल दिखा रहा हूं कि ऐसे ऐसे होंगा बाकी जब एक्सरसाइज भी करवाएंगे उसमें इनके बिस्तरित कुष्टन होंगे मज़ा आएगा अभी सिर्फ आपको नियम सिखा रहे हैं हाँ अगर आप वन मन्थ में मैज सीखना चाहते हैं तो वन मन्थ का भी जुगाड़ है आपके लिए पीवी आरे स्टडी डाउनलोड करिए अप्लिकेशन में आप सिर्फ एक महीने में मैज सीख सकते हैं जड़ा जनकारी के लिए भी लाइस्ट में नंबर दिखाएंगे उस पर संपर कर लिजिएगा जले घातां का चौथा नियम मैं बोल रहा हूं आदे घंटे स्जादा लगेगा आज कलास में भागना नहीं अगर सीखना भाईया नहीं सीखना तो जाओ खोजो यूटूब पे ढूड़ो देखो मजा लो इंज्वाए करो ऐसा चीज मिल हाँ क्योंकि आज कल वही परोसा जा रहा है और आप लोग वही देख रहे हैं इसलिए वह परोसा जा रहा है यह नियम कहता है कि अगर सभी नंबर्स की घाते अलग अलग लगी हैं तो वह आगे जा करके सब घात उसकी चुरकी पर जूड़ती चली जाती हैं जैसे अरे तो तेन गहत एक तीन के घात पांच अरहे नीचे सब बराबर होने चाहिए या नियनियन सब में है न तो ये तीन रहना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए तो आगे चलके तीन की घाते क्या हो जाएंगी अरिया सब जुड़ जाएंगी। प्लस वान प्लस फाइब प्लस थ्री अजह थिख है तुए एक तीन यह नितीन घात कि नहीं जाएगा 11 आप चाहो तो इसका अंसर निकाल लो तीन का घात 11 क्या होगा कोई बताएगा मुझे कमेंट करके कि तीन का पावर 11 क्या होगा एनिवन कोई महानात्मा नहीं यहां पर ऐसी का बहिया राजा आगे बढ़ें जलो घातां के नियम में इसमें और भी बहुत सारे एक्जांपल्स हो सकते हैं देख लो और एक्जांपल एक्जांपल और देख जैसे एक्ज का पावर 5 इन्टू एक्ज का पावर 7 इन्टू एक्ज का पावर माइनस 3 इन्टू एक्ज का पावर स्कॉयर मतलब यह क्या हो जाएगा एक्ज का पावर यह सभी जूड जाएंगे 5 प्लस 7 और प्लस यह माइनस 3 और प्लस का 2 कि फाइनल मैं यक्स की पावर साथ पांच बारा दूँ चवदा चवदा मैंसे तीन घटा होगे यक्स का पावर ग्यारा कोई डावड तकलीफ दुख दर्द तो मुझे बता देना इसमें कि लाश्ट तक कलास देखना मैं बार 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 बोल रहा हूं बाबू अगर सीखना या तो ठीक है मायद सीखना है तो इंड तक देखना कम से कम आदे गंटे यह मानलो क्या रील इंस्टाग्राम पर लाइक से बहले नहीं मिल रहा तुमें लेकिन जिंदगी में बहुत कुछ मिल जाएगा मैं अच सीखना है तो पूरा सेशन देखना मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं अगर गड़ित सीखने की इच्छा बनाए उस फिर एक वीडियो देख लो बस फिर मत देखना कोई लेकिन इसको पूरा देखना लेकिन हाँ इसको पूरा देखना बाबू देखना लो आगे एक चीज और बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बर है वो आप सुन लीजिए साथ में हम आगे बढ़ते हैं तुरा अंदेर नहीं करेंगे राजकुमार यादो सर मैट्स इस चैनल को यूटूब पर जरूर खोज लेना अगर सारे पार्ट्स देखना चाहते हो अच्छे से तन घातां का नियम में पच्वा नियम रूल आफ एंडिसेस आफ पढ़ रहें याद रखें संपूर लुबैच का 29 नंबर वीडियो या सेसन लंबर है लाइब नंबर इसमें कहता है कि अगर कोई नंबर है उसकी पावर कोई नंबर लगी है और उसके खोपड़ी कुपर खोपड़ी पक्ठिया और कोनों बैठा है तो वह आगे चलके क्या होता है याम इंटू यम डाट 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 पदों तक इसका मतलब यह है कि जैसे मान लो भाईया देख लो यहां पर थोड़ा सा ए रुख हम जाया यार कि देखो जैसे अगर मैंने लिखा साथ ईसाथ का घाट दो है ना यहां पर और फिर यहां पर घाट है चैडवा जानते हो क्या है कि इसका मतलब यह है कि यह दो है ना साथ की घात इसको हम डाट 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 यन पदों तक लिखेंगे लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा बड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा तो हम सीधा फीधा बताएंगे इसको छोड़ो यह इतना जानू आप बस ठीक है कि ऐसी अवस्था में क्या करते हैं साथियों उदारन देखो उसको सब को छोड़ो लंबा हो जाएगा जैसे अगर मैंने लिखा कहीं तीन का घात दो और इसका घात एक इसको हल करते समय यह करते हैं कि तीन का घात जो दो है और जो उपर एक तीन का गुड़ा कर देते हैं तो तीन का घात दो आता है तीन का घात दो का मतल ऩज़े हैं नहीं कोई दुकदर्द के बारे में तो मुझे बता देना अगर यहां पर घात तीन लगी है मेरे भाई यहां पर गात दो लगी है तो इस नियम के अकारदिंग यहां आप देख पा रहे हो जो होता है वह होता है 5 कि घात जिदनी भी घाते हैं इनका गुड़ा जिए भाई है तो 5 की घात 6 5 की घात 6 क्या होगा आप कमेंट करके बताना जैसे 5 25 25 25 625 555 क्या हो कर लोगे कोई तकलिफ नहीं इसमें नहीं आगे बढ़ें चलो इनके कुछ और भी जाम पर ले लो भाई ले लो लगे हाथ जब आए हो तो एक्स का स्कुआयर और इसकी घ़ाथ 5 इसे आप लोग करना मुझे बताना 1 वटा 2 पावर यक्स यहां पर वाय इसको भी करके मुझे बताना बताओगे ना ? पका ? कि अच्छी वाला वादा करना एक दम अच्छा वाला कि पक्का करोगे ना यार चलो कि यह तीन हो गए कि चार नंबर ले लो पांच कि घाथ तीन कि अब बहरे से चार कि इन सारे कुश्चंस को आप लोगों को खुद से ट्राई करने हैं अभी एक्सर्साइज हाँ जब हम प्रेक्टिस करवाएंगे तो और बहतरीन तरीके समझा आएगा लेकिन अभी सिर्फ रूल सीख लीजिए एक चीज़ और इसका पीडिएफ हम पीवीर स्टडी के टेली गराम चैनल पर जो पढ़ाया जा रहा है इसका सारा पीडिएफ आपको मिल जाएगा बिल् हमें मोटीवेशन मिलेगा अगर आप पूरा वीडियो प्ले करोगे तो बंद नहीं करना बीच में लो क्वाल्टी करके देखना भले लेकिन देखना जरूर चलो रूल आफ इंडिस में रूल नंबर सिक्स यह बहुत सिंपल है मज़ेदार भी है यह क्या कहता है बाबू द लाइक समझने लाइक है कि तीन बटाद दो कि इसकी घात यन है न वहीं समझ रहे हो कोश्टक बंद है इनको कोश्टक के बाहर जाने के बाद आजादी मिल जाती है बस यहीं है यहां पर एक्चुली क्या है यह नहीं रहेगा कोई घात रहेगी ठीक है मानलों पांच लिख का मतलब यह हुआ कि तीन को भाईया मेरे बाबू मेरे पांच बार गुड़ा करोगे दो को पांच बार करोगे ठीक है यहीं मतलब हुआ इसका कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए किसी को तीन तरिका नो तरिक 27 तीयां 81 और 81 तीयां यहां कि 243 ना सही बोल रहा हूं ना 243 143 नहीं बोलना तो दुना चार दुना आट दुना सुला दुना बत्तिस कितना आएगा 32 तो यह आपका हो गया क्या अरे वही जो मैंने सुरू किया था समझ गए ना नेक्स्ट आगे बढ़ें चलो टैंसन नहीं लेने का है बस टैंसन देने का है कि इसको जो आपको हसते हैं आप पर मजाग बनाते हैं जो आपका चलिए आगे बढ़ें जीरो सब्सक्राइबर से 5 लाख स्टूडेंट मैंने कैसे जोड़ा यूट्यूब पर व बीच में क्या-क्या मुसीबितें क्या-क्या संगर्स हुआ आप लोगों को कैसे मिले हम हमें कैसे आप मिले यह सब रहेगा उसमें बस थोड़ा सा इंतजार कि इसके और भी बहुत सारे एक्जांपल्स आप लिख लीजिए कि थ्री अपान फाइफ इनको आप लोग खुद से करोगे बाबू ठीक है बोलो करोगे न वादा करो भागना नहीं प्रोमिस करो पक्का वाला एक दम जैसे उससे करके बैठे हो किससे अरे वही जो तोड़के बैठी है मेरा भी तुम्हारा भी न तो बस अपने से करो एक चीज तो जिन्दगी में सीखा यार उमीदे न कभी किसी से नहीं करना खुद से करना अगर खुद से उमीद करते हो तो पूरा कर सकते हो दूसरे कभी आपकी उमीदें पूरा नहीं कर सकते 9X इसको खुद से करना जबझे को ठीक है 8XY इसका square कि यह आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूं इस टाइप कोई दुखदर्द तकलीफ होगा तो मुझे बता देना कि हाँ इसमें तकलीफ आ रहा है यह नहीं हो रहा है चलो जल्दी करो एक बार फिर से याद दिला दूँ इसका PDF हम PVR स्टडी के टेली गराम चैनल पर दे देंगे बाबू ठीक है दे देंगे पक्का दे देंगे जन क्लास को पूरा देखना मैं फिर से बोल रहा हूं यह रूल खतम हो गया छट्वा त्यारा रूल पढ़ना इसमें चलो भाई यह यह बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है इनका स्क्रीन साट ले लिजी अगर आपके घर में भी भाईया भावी दीदी अंकल अंटी मौसी मौसीया कोई पढ़ रहे न उनके लिए यह बहुत ही जरूरी चीजें है बहुत दुखदाई होती है डीलेड जो चल रहा है न य मैं का है न envelopché में क्या का कहता कि जब घृत माइनस में ओ जैसे 3 का घषा माइनस का 5 तब कर subject कर ली जाती है ऐसे बटे में हो जाती है और प्लस हो जाती है कम क्लियर हो रहा होगा तो दूसरे example में देख लो जैसे 7 का power अगर minus का 2 है ना बाबू भीया, तो ये क्या होता है 1 upon 7 और power 2 ऐसे हो जाता है यानि घात को plus करने के लिए इसको fraction के form में लिख देते हैं example और देख लो जैसे 3 बटा यक्स की घात minus 5 तो ये हो जाएगा 3 गुड़ा यक्स की घात 5 मतलब घात plus में हो जाएगी जो चिन माइनस है नीचे उपर जाएगा प्लस हो जाएगा बाद समझ रहे हो ना, ये चीज़ तो मैं आपको अलग बता दिया लेकिन है उसी का संबंध इससे भी ठीक है थोड़ा इसका उल्टा है बस सभी को समझ में आ गई ना मेरी बाते जैसे यक्स की पावर अगर माइनस का 3 है भहिया मेरे तो इसको लिख सकते हैं बाबी यक्स की पावर 1 आपान एक्स की पावर मतलब स्वारी, 1 अपान एक्स पावर 10 सभी को समझ में आया, किसी को कोई तकलीफ नहीं ना चलो जल्दी इसको लिख लो एक बार मैं फिर से आप से रिक्वेस्ट करूंगा कि सेशन को पूरा देखना अगर आपको मैत सीखने की दिल में थोड़ी सी इच्छा होगी तब लेकिन याद रखना मैत ही जिन्दगी है कैसे जब कोई इंसान पैदा हो और तुम्हारे आने के पहले भी मैत लगी थी क्यों 270 दिन में इंसान का जनम होता है नो माह में उसमें भी जोड़ा गया होगा आपके महबापने जोड़ा होगा कौन सा महीना चल रहा है कितने महीने में आने वाला है तब आहीं मचाने तो मैत से पीछे नहीं भाग सकते हो नहीं कुछ करोगे जौब नहीं करोगे बिजनेस करोगे कुछ भी नहीं करोगे बाप की संपत्ति खानी है फिर भी ला भानी तो तुम्हें करना ही पड़ेगा दुकान पर संपू साबुन नमक तेल लाने जाना ही पड़ेगा तो मैत जरूर अनी ठीक है नहीं तो आगे ज सब्सक्राइब एक वह दिए जाइस तुनना अगर सर्मा जी ने आपको डाइस गराम चीनी दिया और चीनी का रेट फोटीएड रूपय है आप ये बताओ चच्छा कितना रूपय चीनी हुई रुपए लेकिन रियल में कितना हुआ अगर पढ़े लिखे रहोगे मैं थाती रहेगी तो कहो गया चाच्चा वह मानी हम ही से हां बारा रुपए हुआ और होता है अक्सर जगा होता है बाद में का कहेंगे अच्छा मैं भूल गया हुआ है इस लिए पढ़ लो मैं इस लिए बाकी नौकरी के लिए नहीं पढ़ा रहा हूं चलो घातां के नियम में अगला रूल अगला रूल का मतलब इनहीं का लड़के बच्चे है विसे बहुत इक जांपल हो गया अर्ब का करोगे जाने दो आटा इनको कहां कहां तक हो गया ना माइनस वाले में ठीक है अगला जी सब हो गया कितना बचा अभी तो कई बचा होगा हाँ इसमें थोड़ा सासपस्टी करना और आपको कर देता हूँ लाइट चली गई है बबुआ तो लाइट नहीं है इन्वेटर से देखो कितब चलता है देखो फिलहाल क्या हो रहा था इनका थोड़ा उल्टा फार्म ऐसे ऐसे ये क्या होता है आएसे हो जाता है इसी का भाग है अभी साहएद एकजम्पल मैं आपको दिया भी था जैसे अगर 5 यक्स घाद माइनस का 3 है तो यह चचा यह 5 गुड़ा यक्स घाद 3 हो जाता है यानि 5 यक्स का पावर 3 यह कंडीशन है कुश्चन में आती है बीच में जब कल्कुलेशन करोगे आगे बढ़ोगे तो इसलिए आपको यह चीज़ें आनी चाहिए नहीं तो आगे जो ना हल करके ऐसे लगा देंगे हम तो तुम काओगे कई से आया हो तो हम काएंगे बाक निकल यहां फे बेवकु आगे बढ़ें किसी को कोई तकलीफ दुख दर्द नहीं यह आपके काम का है भईया बाबी अंकल अंटी किसी के लिए इनको लिख लो देख लो समझ लो उतार लो छाप लो खींच लो अगला घातांका आठवानियम बहुत आप बहुत लखी है साबास आपको में बहुत बहुत बधाई और सुब कामना है देना चाहता हूं जिंदगी में आप जो चाहते हैं सब कुछ हाफिल करें और दिल से निकली हुए दूआ कभी खाली नहीं जाते हैं क्यों क्योंकि अब बुरा नहीं मानना मेरी बात मेरा मतलब है कि आपको रूंक के रखूँ चलो भाई यह कंडीशन में क्या होता है समझना यहां पर बेस सेम होना चाहिए घाते अलग-अलग जैसे तीन कग यहां पर पांच यहां पर दो यही से नहीं हो गबाबारु कि जनना तीन बटा कि यहां पर घात दो यहां पर घात तीन लेकिन इसमें भी थोड़ा लोचा है का लोचा है पता है आपको यह बेस इक्वल होना चाहिए बाबाबा बैया बेस इक्वल होना चाहिए तीन तीन ठीक है तो ऐसी अवस्था में क्या होता है वान अपान फिरी का पावर क्या होता और यह यह माइनस टू ऐसे हो जाता ठीक है और फिर क्या होगा पता है आपको यह इसमें से सब्ट्रेक हो जागा जएगा और यह आएगा वन अपां 3 का पाउर 1 फाइनल में आपका है सकते हो वन अपां 3 समझ गें चाच्चा ад JIM कोई दिक्कत और सानी नहीं न न तो क्या मैंने साही लिखा एक बार इस नीएम के करदिंग देख लो जोड़न नीचे वाली घहाती उसमें से उपर वाली घहात को घटाया जाता है मैंनेetzt किया था बेस इक्वल होता है ठीक है मैंने वहीं किया था कोई दिकत नहीं कोई तकलिफ नहीं कोई दुक दर्द नहीं इसमें न अवेसे तो बहुत दर्द है लेकिन इसमें नहीं चलो अब क्या करेंगे एकातिक जमपल और देख लो लगे हाथ फिर यहां पर इंद को इस्टार उस्टार बना लो कुछ भी जैसे अगर मैंने लिखा कि साथ का घात दो नीचे साथ का घात पांच इसको आप हल कर लोगे और मुझे बताओगे ठीक है इमानदारी से बताना बिल्कुल भूलना नहीं और यह क्या होगा इसको भी बताना लेकिन यह तो गलत है न यह गलत है इस तरह का सवाल हो यह नहीं सकता है क्यूं बतलब इस नियम के अनुसार नहीं होगा बाकी होने को दुनिया बहुत कुछ हो रहा है क्योंकि इनका बेस अ लिक लो मैं फुर। आगे बड़ें झालो at it. कि इनके और भही कुछ एक्जाम्पल हो सकते हैं का लिख लो यार एक्जाम्पल है लिख लो नहीं पाद में गरी हाते हो नहीं बताए जादा एक्जाम्पल लिख लो लिख लो भाईया है लिख लो बाबू पांच की गहद साथ और पांच की गहद नो. लिख लो यकस की गहद नाइन एंड यकस गहद पंदरा. इनको कर लीजियेगा. आप बहुत ही लखी हैं, बहुत ही हिम्मती हैं, जिन्दगी में बहुत कुछ करने की साहस रखते हैं, अगर आपने मेत की खूंस में आदी गपांटे भीता दिया तो यकीन मानिये आपके अंदर वह सब कुछ कूछ कूट कूट के भरा है जो चाहिए आपको क्योंकि मैद की कलास में आधा घंटा बिताना तसुराल में जा करके अपनी बुढ़ाक पास बैठे रहना बराबर होता है कुछ लोग समझ पा रहे होंगे मेरी बात मैं देखा हूँ बहुत आता लेकिन देखने में अपने उपर गुजरती तब गड़बड होता है और अपने उपर गुजरेना इफलिय मैंने अब तक साधी बिया किया ही नहीं आगे बगवान जाने का होगा यह रखताना यह वह पताना कमेंट करका होता है कि नहीं होता था न बता तो बता तो अभी इलड़ गए अभी अवी बारी बार गए अभी आया नहीं हो गया आठ नमबर यह एक बड़ी खुशकवरी है कि पीवी आर स्टडी के जो अपली केसन में न यह फ्री कलासे भी डाल दी गई है यूटूब वाली सिस्टम से सीरियल से बिना एड़र्टाइजमेंट के आप जाओ और पढ़ो प्यार से बिना किसी पैसा के वहां फाइदा यह है कि यही कलासे होंगी यूटूब वाल लेकिन एडोड नहीं आएगा वीडियो आपको खोजना डूड़ना नहीं पड़ेगा एक बार जा करके आप ट्राई करके देख सकते हो आगे बढ़े कोई दिक्कत नहीं चलो अगला का है हो गातांग के नियम का न लेते हैं अरे यह वह इसे जामपल जैसे आज की जमाने में इससे बहुत अच्छा रिलेट कर पाओगे राजनीती देखे हो ना जिनकी सत्ता होती जिनकी सरकार होती किसी की भी और किसी भी पार्टी का मैं नाम नहीं लेने वाला हूं यहां पर चाहाए और राश्ट्रवा यहां पार्टी में आ गया ना उसके सारे पाफ दूल गए गंगा ना लिया फिर कल जो उसको गाली देता था पार होता है यह सब जन्ता को दिखाने के लिए लड़ा जगड़ा होता है बाकी वो लोग आपस में बहुत बड़े अच्छे खासे फ्रेंड होते हैं यार तुम लोग जंता तो बेवकूप है तो कल ताली बजाएगी जंडा उठाएगी और क्या करें इसलिए सिच्छा को दबा जाता है कि आप एजुके टेड ना हो पढ़े लिखे नहीं और अगर आप पढ़े लिखेंगे नहीं तो क्या होगा ताली बजाएंगी सिंपल सी बात है चलो तो इसमें कुछ एजंपल के माध्यम से आपको समझाने की कोसिस करता हूं जैसे तीन बटा साथ इसका पावर अगर मानलो लगा लो माइनस का टू ठीक है बहुत सिंपल है सिर्फ एक है स्टेप करना है तो यह हो जाएगा आपका पलट जाएगा फेबन अपांथरी और इस में हुआ यह कि जो फ्रेक्शन थी इसको पलट दिया गया और जो घात माइनस में थी वह प्लस हो गई बस इतने करना होता है और कुछ नहीं दूसरा अगला एक जामपल जैसे यक्स अपान वाई और इनकी घात का है चच्चा माइनस का जेड तो इनको आप क्या करोगे वाई अपान जेड और घात कितनी हो जाएगी पलस हो जाएगी वही से जैसे मैं बताया कि राजनीतिक पार्टियों में जो बहुत बड़े माफ होते हैं अगली अपोजिट पार्टी में होते हैं तो वह क्या करते हैं जिनकी सत्ता होती उनकी पार्टी में चले जाते हैं और वह इमांदार बन जाते हैं एकदम दूद के दूले चंगे से तो वैसे क्या है इधर यह माइनस में थे इधर गड़बड अवस्ता में थे ले एक बार मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा और बधाई भी देना चाहूंगा कि आपने आधे गंटे अगर मैत की क्लास में पार कर लिया तो आप बहुत मेहनत करने वाले इंसान है, आगे जिंदगी में आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं, क्योंकि मैत की क्लास में आदे घंटे विताना बहुत बड़ी बात होती है, चलिए, तो कुछ और एक्जांपल, अब आपको मैत सीखने से कोई रोंक नहीं सकता है, समझ रहे हो, हा तो यह घात इसकी माइनस का चार, अब इसको आप लोग कर लेना, कहा हम ही सब कुछ करें, आप लोग किस दिन के लिए पैदा हुए हो भाया, हम ही सब कर लेंगे, कहा, लिख लो, चलो, यह सारे एक्जांपल्स आप लोग कर लिजिएगा, यह था घातांग का रूल नंबर नाइन आफ इंडिसेस, इंगलिस मेरी थोड़ी तेनी मेड़ी है, लेकिन फिर भी जो भी है अच्छी है, यह भाया आगे बढ़ जा, इनके और भी एक्जांपल में मैं क्या दिखाऊंग आपको, लिख लो, आठ बटा साथ, इनकी गात माइनस का पी, एक्जांपल और भी लिख लो, यार है तो वही सब फालतु चाहे जितनी बार लिखो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, ना, तो अभी जब अभ्यास प्रफन करवाएंगे, तो इनसे संबंधित कुश्चन आएंगे, वहां मचाएगी, यहां तो क्योंवाल सेंपल सेंपल है, सिंपल नहीं बोल आगए बढ़ें, चलो, हां, डेली फ्री कलास के लिए, अगर आब तक हमें टेली गराम पे जॉइन नहीं किया है, तो इतनी बड़ी गल्ती نہ करें, तुरन जाके जॉइन कर लें, क्योंकि टेली गराम पे जितनी कलास चलती है, जितनी कलास की सूचनाइं होती है, कहां हैं, हम क्या कर रहे हैं आज उससे मिलने गए हैं तो तेलिग्राम पर चाहते हो यह सब चुपपे वाले चीज़ेंग देखना तो टेलिग्राम पर जरूरुर जोइन कर लेना लोगों को जोड़ा जा सकता है अब नई अपडेट किया उन्होंने थोड़ा तरस खाए उन्होंने पांसो बारा कर दिया बस उससे ज्यादा नहीं और हमारे यहां कर साड़े चाल लाख बच्चे हैं तो हम वाट सब गूरूप बनाएंगे तो हमें रोजबंद करते रहते है वहत नंबर हमएं और लोग भैन लगा देते हैं यह नहीं चलेगा बहुत कमाई कर रहें लोगों से उनको नहीं पता है कि बचे हमारे फ्री वाले चलो गातां के नियम का दस्वान नियम बस थोड़ा सावर बचा है थोड़ा सावर बचा है कि वल पांच मिनट अउर देदो खतम हो गया जलो देखो इसमें क्या कहता है कि अगर किसी भी नंबर चर अचर चर मतलब घांस चरने वाली बात नहीं बोल रहा हूं चर मतलब वारियेबल्स अचर है दिनकाज जीरो बराबर वन यहां पर एक चीज है कि एडाज नाट इक्वल जीरो अजीरो के बराबर नहीं हो सकता है तुम लोग कहा अच नहीं होगा का ऐसे यह कहा गया है कि ए जो है वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता है ए कुछ भी होगा लेकिन जीरो के बराबर नहीं हो सकता है तो यह यक्स का पावर जीरो बराबर वन हो सकता है ना इन का पावर जीरो बराबर वन हो सकता है लग कुछ भी हो सकता है इसे इसमें कोई दिक्कत तकलीफ नहीं न क्यों ये घातां के नियम का लाश्ट नियम पहुँच चुके हो लगबग आज मैंने दुला था इसको आधा सूखा है आधा गीला है फिर भी अच्छा लग रहा है फिरस औरस नहीं करते हैं हम आधत नहीं अपनी चलो देखो ये माइनस है न अंदर में इधर जाके क्या हो जाता प्लस ऐसा तब होता है जब यम एक सम संख्या हो सम को बोलते हैं चच्छा इबन नंबर क्या बोलते हैं बाबू इबन नंबर ठीक है जैसे उदारण मालो की पांच माइनस में है इसकी घतिया दूई है यह हो जाता है पांच का घात दो क्यूं हो गया क्योंकि यम क्या है समसंख्या है यम का मतलब घात इसका पोजिट देख लो रज्जा अगर यही माइनस पांच होता और यह तीन होता न यह माइनस पांच की घात तीन होती ये प्लफ नहीं होता ये जो यहाँ हो गया काहे को क्योंकि घतिया माइनस वो बिसम संख्याती क्या थी? odd number है ये बिसम है पस इसमें ज्यादा कुछ बताना तो है नहीं मुझे लगता है जो बताना था मैंने बताई दिया और भी कुछ ऐसे ले सकते हो अच्छा एक बात बताओ, इसका क्या होगा, इसका प्लस होगा की माइनस, बताओ न, कहीं सर्मा रहे हो, इतना नहीं सर्माना चाहिए, बताओ, आगे बढ़ें, ये देखो दूसरा वाला आ गया, सेम उसी कटेगरी का है, उसी विरादरी का है, थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सर्मीला है, जैसे माइनस 23, इसकी पावर है, इतना, बताओ, ये प्लस होगा की माइनस, माइनस का बारा, इसकी पावर है, 93, प्लस होगा की माइनस, अब कुछ लोग वा, एम कनफूज हो जाएगा, की भाईया हो, ए रज्य सुनो न, इन लोगों का ये मतलब होगा, की ये जो 93 है, सम है की भी सम है, अब इसी कनफूजन में जी रहे हैं, क्यूं, कुछ ऐसे मासू है, लेकिन ये बिसम होते नहीं है, मैं कई बार समझाया हूँ, कि आप मेरे एक्जंपल से जूड़ पाओ, जैसे आज कलके युवक युवतिया, बनाते हैं, वो प्राणी का क्या नाम होता है, लिखूंगा बोलूंगा नहीं मुझ से, ये सुना न, आपने, इसको एप्ट अच्छा होता है, लेकिन तब तक जब तक सच्छा ही पता नहीं होती है, इन देखने में क्या मासूम से, अच्छे से, स्मार्ट से, बोले से, सुन्दर से हर चीज रहता है, कोगे इतना ज्यादा काय कुछ जा रहे हैं उसमें, इस लिए कि आप इसको समझ पाओ, वैसे क्य देखने में यह नंबर लगते हैं क्या हैं, देखने में लगते हैं कि यह क्या हैं यह विसम संख्याएं, लेकिन वह वास्तों में हैर हो क्या रहा था, हम सम विसम की बात करते करते भाज भाज में पहुंच गए, और इगलती हो गड़ बढ़ हो गया, फिलहाल हम जो बताना तालुक से नहीं है थोड़ा सा मेरी भी निगाहें बहुत चक्का खा गई कि इसको मैं भाज या भाज समझ लिया था लेकिन फिर भी जब मैं आपको इसको लेके इसमें आई गया तो इसको किलियर कर देता हूं साइड में भाज भाज भी आगया भी उज होगा ठीक है तो दे देखो गे तो यह लगते हैं आपको एहसास होता है कि वो क्या है यह क्या है अभाज जे लेकिन यह अभाज नहीं होते हैं यह सभी भाज होते हैं जैसे 99 हो गया है अज़े और से बहुत सारे नंबर है बीच-बीच में आपको मिल जाएंगे यह यह सारे नंबर क्या लगते हैं यह अभाज लगते हैं देखने में बोलो लगते हैं कि नहीं लगते हैं न भया यह यह सभी क्या लगते हैं यह देखने में सब अभाज लगते हैं लेकिन यह वास्तों में अभाज होते नहीं हैं होते नहीं है कि समझ रहे हो न तो भाज समझ गए हाँ यह एक्जांपल फिलहाल इससे संबंदित नहीं था भाज भाज से वह सम भी सम से था लेकिन फिर भी मैं आपको बता दिया आप भाज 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 भी इसमें मुप्त में सीख गए बीच में है ना तो आप कहोगे काहे नहीं होते हैं जो लिखे थे यहां उसको बिस्तार से काहे नहीं बताए उसको मैंने आल्रेडी बताया है अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा क्योंकि वह संख्या जिसके एक समझी लीजिए जब मैं पकड़ा हूं तो इसक 119 हो गया न यह क्या भया यह बाबु भाजय संख्या भाज नहीं कि क्योंकि 176 100 277 119 होता है तो इसका जो है सट्रार साथ है और सत्रार है सद्ट उन्चा साध्यकम सचारग्यारा ठीक है यानि इसका जो सक्टर है वो वन तो है और उसके अलामा भी दो है और यह खुद तो है इतने सारे फैक्टर हैं इसके चार फैक्तर हैं देखने में लग रहाता है एक कोड नहीं है एक देम वही एक जैंपल जो भी दिया था जी और वी वाल देखने में लगता है को नहीं है एक नहीं है पीछे पूरी टीम खड़ी है समझ रहो इसके कितने जारेन इसले क्या आई है यह अभाज नहीं है यह भाज जिसंख्या है देखने में आभाज लग रही थी ठीक है इसी तरीके कि और भी नंबर है जो अभी मैं नहीं हुआ फिलाल यह भी आगे यूज हो जाएगा और अपच तो नहीं होने वाला हाजम हो जाएगा ना भया वीडियो को पूरा देखना मैं बोल रहा हूं जाना नहीं अभी अभी बहुत कुछ बाकी है तो यह इस तरह क्या आप लोग कर लोगे हाँ कर ले ना बस हो गया बहुत कुछ हो गया इसमें तो भाया हो दो नियम जो स्टार्टिंग में छूटा था नियम नंबर एक और दो उसको भी मैं बता दे रहा हूं जो बच्चे पिछली कलाफ नहीं देखे थे उनका इसमें क्लियर हो जाए और अभी लाश्ट में बहुत इंपॉर्टेंट आती महत्तोपुड सूचना देने वाला हूं इसलिए पांच मिनट अभी जरूर देखना पांच मिनट जाना नहीं बाबू बिल्कुल नहीं जाना मेरे भाईया जाना नहीं घातां का पहला नियम क्या कहता है कि गुड़ा करने पर घाते जुड जाती है तो क्या होगा एकजामपल ले लो भाईया एकजामपल ले लो बाबू जैसे तीन का घात दो गुड़ा तीन का घात साथ तो गुड़ा करेंगे तो घाते जुड जाएंगी बराबर तीन का घात नो जैसे साथ का घात पांच गुड़ा साथ का घात छे बराबर साथ का घात पांच धन छे बराबर साथ का घात चापांच ग्यारा ठीक है ऐसे बहुत सारे एकजामपल हो सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है लेकिन ध्यान रहें कि यहाँ पर बेस जो है भाईया एक है होना चाहिए बाबू, फ्रेस क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए, तो, और ये साथ, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, साथ दो नो, यक्स घात नो माइनस एक, बराबर यक्स घात आठ, कोई दिक्कत परिसानी नहीं न, ये हो गया घातांग का पहला नियम, जो पहले ही स्टा इनके नियम के और भी एक्जामपल, आप कुछ भी कर सकते हो, ये फिलाल कुछ भी नंबर होका डाल लो भईया, जल्दी हो रही है, बहुत देर हो रही है, उड़ा करने पर घाते जुड जाएंगी, लेकिन ध्यान रहे, इसमें बेस इक्वल होना चाहिए, बेस इक्वल हो इन नियम नंबर दूसरा है, भाग करने पर घाते घट जाती हैं, जैसे 7 को पावर 2, टिवाइड बाई 7 को पावर 1, ये हो जायागा भाई मेरे 2 को पावर, मतलब ये, ठीक है, जैसे 9 को पावर 8, आथ बाइड बाई 9 का पावर 3, बराबर हो जायागा, 9 को पावर 8 माइनस तीन बराबर नौ का पावर पांच ये विए देखो अगर आपने इस कलायो को पूरा देख लिए ना तो निचे कमेंट करना कि हां मैंने पूरा दिकर गण हैं फोड़के नहीं जाना अगर आपने नहीं छोड़ा ना कलास बीच में तो मैं सीखने साब remote को हम नहीं समझ रहो बाकि आसी बात तो हम नहीं दे सकते क्योंकि हम बहुत छोटें आपसे फिर भी दूआ बहुत लगती है चलिए आगे बढ़े नियम दो के एक्जांपल बहुत सारे हो सकते हैं और मैं देर मुझे लग रहा है कि आप लोग नहीं देखो कि घंटों हो गए कमेंट करना अगर चाहिए तो मैं एक्जांपल दे दूँगा तेली गराम चैनल पर ठीक है अगर आप यह आपके घर में कोई डीलेड बीटीसी वाला है ना तो बड़ी बहुत अच्छी खबर है आफर है महा आफर है एकदम लूट लो वाला आफर है पूरे दो साल के लिए इतना रूपया का फीफ लगता है डीलेड में और यह हम आपको दे रहें ओनली सेबन डब को मिलेगा वह बड़ा बड़ा वीडियो मिलेगा 2 गंटा 3 गंटा एक घंटा चार गंटा ना लेकिन तब मिलेगा बाबू एक निवेधन है जब आप इस वीडियो को खूप शेयर करोगे दबाकि ठीक है खूप करोगे और इसको ब्यू जाने चाहिए कम से कम आगले किया उन्होंने पूरा देखा तुरंत हो जाए ठीक है नियू बैच भी एक सुरू हो रहा है इसको भी देख लो साइड में यह भी आपके काम का है इसमें सारी जनकारी बताई गई है समझ लीजिए देख लीजिए आगे बढ़िए आगे बढ़िए फटा-फट आप लोगों दिल से बहुत-बहुत थैंक्यू दे सारा प्यार आप लोगों ने इतना टाइम दिया उमीद है कि आप मैट्स की क्लास देखेंगे यूट्यूब पर या कोई भी नौलेज वाला वीडियो देखेंगे साथ वीडियो और रील देख देख करके कच्छा पक्का बदाम देख करके अपनी जिन्दगी स्राटा माटर ना बनाएं क्या कहना चाहता हूं उमीद है कि आप समझ गया हूं थैंक्यू